light of life, जिंदगी की रोशनी सेवकाई। वक्ता कौन है? डॉक्टर मल्लिका सैमुअल, जो चेन्नई के विख्यात कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में सीनियर कंसल्टेंट, ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट हैं। इन्हें गायनेकोलॉजी के क्षेत्र में 24 साल का अनुभव है। इन्होंने क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लूर से एमबीबीएस की पढ़ाई की और पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई आयरलैंड के डबलिन यूनिवर्सिटी के रुटांडा हॉस्पिटल से की है। ये विशेषज्ञ हैं high risk obstetrics, laparoscopy surgery और इनफर्टिलिटी में। ये अपने चर्च में स्तुति आराधना में अगुवाई करती हैं और साथ ही ये वहां प्रचारक भी हैं। इन्होंने अपना बचपन दिल्ली और जयपुर में बिताया है। गायनेकोलॉजिस्ट के रूप में इन्होंने पश्चिम बंगाल और आसाम में इनफर्टिलिटी क्लिनिक चलाए हैं, जिस कारण इन्हें हमारे देश के उत्तरी भाग में रहने वाले भाइयों और बहनों को सुसमाचार प्रचार करने की गहरी इच्छा दी।
Namaste.
नमस्ते।
It gives me great pleasure to come and be in your midst in your living rooms
ये सच में मेरे लिए बड़ा सौभाग्य की बात है कि मैं आपके साथ में यहाँ पर इस समय आपके लिविंग रूम में हूँ
and give you the Word of God.
और मैं आपको परमेश्वर का वचन बता रही हूँ।
On the beginning of this new month
और इस महीने की बिल्कुल शुरुआत के समय में
in the year 2016,
सन 2016 में
we wish you all the very best.
हम आपको शुभकामनाएं देते हैं।
In the previous sessions, we have been talking about reconciliation and we have been talking about loneliness.
पिछले कुछ लेसन में, पिछले कुछ प्रोग्राम में हमने चर्चा की मेल मिलाप के बारे में, अकेलेपन के बारे में,
And today we are going to talk about salvation.
और आज हम उद्धार के बारे में चर्चा करेंगे।
Salvation is the very heart of our Christian faith.
उद्धार तो हमारे मसीह विश्वास का मानो एक मुख्य दिल है।
Everyone longs for salvation.
हर एक व्यक्ति उद्धार पाना चाहता है।
Everyone longs to be one with their Father.
हर एक व्यक्ति अपने पिता के साथ एक होना चाहता है
So today we are going to talk about salvation.
और इसलिए आज हम उद्धार के बारे में चर्चा करेंगे।
I would like you to take your Bibles
और मैं चाहती हूं कि आप अपनी बाइबल लें
and open it to the Gospel of John,
और मैं चाहती हूं कि आप यूहन्ना रचित सुसमाचार इसमें निकालें, अध्याय 3,
uh, chapter 3 and, uh, verses 3 to the 16.
और यहां पर हम देख सकते हैं वचन 3 से लेकर वचन 16 तक।
We know that Jesus was in the process of doing his ministry on earth.
हम जानते हैं कि यीशु इस पृथ्वी पर अपनी सेवकाई करने के काम में था
In the last chapter, we have read about how Jesus was in the temple in Jerusalem.
और इसके पहले के अध्याय में हम देखते हैं कि कैसे यरूशलेम के भवन में वहां पर यीशु था।
He was there to celebrate the Passover festival.
वो वहां पर फसह के पर्व का उत्सव मनाने के लिए आया था
It was imperative for every Jewish male to come to the temple and celebrate the Passover.
और ये बहुत ही जरूरी था कि हर एक यहूदी पुरुष जो है, हर एक जो बच्चा है, जो लड़का है वो सब वहाँ पर यरूशलेम में उस भवन में आए और वहाँ पर फसह का पर्व मनाए।
Now, everyone had, many people had heard about Jesus.
और बहुत से लोगों ने देखिए कई लोगों ने यीशु के बारे में सुना था,
They heard about his teaching.
उन्होंने उसकी शिक्षा के बारे में सुना
They heard about the many miracles he had done.
और उसने जो बहुत से चमत्कार किए उसके बारे में सुना था,
How when he touched a person, the blind would see.
और कैसे जब वो किसी व्यक्ति को छूता तो अंधे देखने लगते
How the deaf would begin to hear.
और कैसे बहरे जो है वो सुनने लगते
How those who could not walk would begin to jump and run.
और जो कभी नहीं चल सकते थे वो कैसे कूद कर चलने लग गए।
They had heard about how people who were depressed and sad and rejected had got a new life.
और उन्होंने ये भी सुना कि कैसे जो लोग दुखी है, परेशान है, निराश हैं, उन्होंने कैसे नया जीवन प्राप्त किया।
So he was the Messiah that was promised to them in the scriptures.
और इसलिए वो मसीहा था जिसके बारे में वचन में उनसे प्रतिज्ञा की गई थी,
That is what many people believed.
और यही तो बहुत से लोगों ने विश्वास किया।
But we need to understand that the group of elders or the Pharisees of the temple, they did not look at Jesus with a lot of goodwill.
लेकिन हमें ये समझना है कि जो लोग वहाँ पर फरीसी लोग थे, जो यीशु के साथ में वहाँ पर समूह था, वो तो अच्छी इच्छा रखने वाले लोग नहीं थे।
He, Jesus posed a threat to these Pharisees.
और इन लोगों के सामने फरीसी जो है, उन लोगों के सामने तो मानो यीशु दहशत के जैसे था।
He seemed to preach a new kind of way.
ऐसे दिख रहा था कि वो किसी नए तरीके के मार्ग का प्रचार कर रहा है।
Though Jesus said, I have not come to negate the law, but I have come to fulfill the law.
हालाँकि यीशु ने कहा कि मैं यहाँ पर व्यवस्था को बदलने के लिए नहीं आया, उसे तोड़ने नहीं आया, लेकिन उसे पूरा करने आया हूँ।
But the Pharisees were afraid.
लेकिन फरीसी लोग डर गए थे।
There was a big gathering behind Jesus.
यीशु के पीछे वहाँ पर बहुत बड़ी भीड़ इकट्ठा होती थी
And they loved the way Jesus interpreted the scripture.
और जिस तरह से यीशु वचन का अर्थ बताता था, उन्हें ये बहुत पसंद आता था।
Now, with this as a background,
अब इस बात को पृष्ठभूमि में रखते हुए
the author of the Gospel of John
यूहन्ना रचित सुसमाचार का जो लेखक है
introduces Nicodemus to us.
वो यहाँ पर हमें निकुदेमुस के बारे में बताता है।
Nicodemus was a Pharisee.
निकुदेमुस एक फरीसी था
He was a member of the Sanhedrin, which was the ruling council.
और वो वहाँ पर सैनहेड्रिन का मेंबर था, सदस्य था, जो कि वहाँ पर राज्य करती थी,
So he had a very high position.
यानी कहिए वो बहुत ही ऊँचा अधिकारी व्यक्ति था।
And we know that Nicodemus wanted to come to Jesus.
और हम जानते हैं कि निकुदेमुस यीशु के पास में आना चाहता था।
Nicodemus was convinced that all that Jesus did
निकोदेमुस इस बात से सहमत था कि जो कुछ भी यीशु ने किया
was from God.
वो तो परमेश्वर की ओर से था,
Who else could heal the sick,
और कौन बीमारी को या बीमारों को चंगाई दे सकता है और ऐसे अद्भुत चमत्कार कर सकता है
perform such miracles, raise the dead to life,
और मुर्दों को जीवित कर सकता है
and then talk about the kingdom of God?
और फिर परमेश्वर के राज्य के बारे में बता सकता है।
Definitely, Jesus was from God.
निश्चय ही यीशु परमेश्वर की ओर से था।
So Nicodemus came to Jesus by night
तो यीशु के पास में निकोदेमुस रात के समय में आता है,
because he did not want the others to know about it.
क्योंकि वो नहीं चाहता था कि दूसरे लोग इसके बारे में जान पाएं।
And when Jesus saw Nicodemus,
और जब यीशु ने निकोदेमुस को देखा,
he immediately knew what was in Nicodemus's heart.
तुरंत उसने जाना कि निकोदेमुस के दिल में क्या है।
He wanted to be a part of the kingdom,
वो परमेश्वर के राज्य का भाग होना चाहता था और वो जानना चाहता था कि कैसे हो सकते हैं।
and he wanted to know how. Jesus tells him, if you want to be a part of the kingdom,
यीशु ने उससे कहा कि यदि तुम उसके राज्य के भागी होना चाहते हो तो तुम्हें नया जन्म पाना होगा।
you have to be born again. Let us look, just look at that verse in John 3 and 16.
चलिए इस वचन को देखते हैं यूहन्ना अध्याय तीन वचन सोलह में। क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कुछ इस पर विश्वास करे वो नष्ट न हो परंतु अनंत जीवन पाए।
Yes, Jesus goes on to say,
हाँ, यीशु यहां पर कहता है
For God so loved the world
कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा
that he gave his only Son,
कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया
that whoever believes in him
कि जो कोई इस पर विश्वास करे वो नाश न हो
should not perish, but have everlasting life.
लेकिन अनंत जीवन पाए।
In these wonderful words, there is a wealth of meaning.
इन अद्भुत वचनों में यहां पर बहुत बड़ा अर्थ है।
Now, shall we just look at this verse?
आइए अब हम इस वचन को देखते हैं।
And let's look at it together.
आइए एक साथ मिलकर इसे देखते हैं
And let us see what we can learn from this verse.
और देखते हैं कि हम इस वचन से क्या सीख सकते हैं।
Now, in this verse, we learn about God's love.
इस वचन में हम परमेश्वर के प्रेम के बारे में समझते हैं।
Then we learn about God's universality.
परमेश्वर जो पूरे संसार में राज्य करता है उसके बारे में हम इस वचन में देखते हैं।
We learn about God's gift.
परमेश्वर के वरदान के बारे में सीखते हैं।
We learn about God's invitation.
परमेश्वर के न्योता के बारे में हम यहाँ पर सोचते हैं।
We learn about God's provision.
परमेश्वर के प्रयोजन के बारे में यहाँ पर सीखते हैं।
And finally, we learn about God's judgment.
और फिर अंत में परमेश्वर के न्याय के बारे में हम यहाँ पर सीखते हैं।
Let's look at God's love first.
आइए सबसे पहले हम परमेश्वर के प्रेम को देखते हैं।
Now, we know that God's love cannot be fathomed.
हम जानते हैं कि परमेश्वर का जो प्रेम है वो हम समझ नहीं पाते हैं, हम उसे गिन नहीं सकते हैं।
It cannot be measured. In the book of Deuteronomy, chapter 31 and verse 6, he says, I will never leave you nor forsake you.
और देखिए व्यवस्था विवरण अध्याय इकतीस वचन छह में परमेश्वर कहता है, मैं तुम्हें न कभी छोड़ूँगा न कभी त्यागूँगा।
So if there is someone who's listening to me today
यानी अभी इस समय अगर आप लोग दर्शक जो मुझे गौर से सुन रहे हैं
and you feel so desperate,
और आप बिल्कुल बेताब हो चुके, परेशान हो चुके हैं,
you feel that there is nobody for you,
आपको ऐसा लगता है कि आपके लिए कोई भी नहीं है,
listen to the word of God.
आप परमेश्वर के वचन को सुनिए।
God will never leave you nor forsake you.
परमेश्वर ना आपको कभी छोड़ेगा ना आपको कभी त्यागेगा।
Then God's word in Psalm 139 says,
और फिर भजन संहिता एक सौ उनचालीस में परमेश्वर का वचन कहता है,
This is a love where I have watched you as you were being knit in your mother's womb.
ये तो परमेश्वर का प्रेम है जो कहता है कि जब तुम अपनी माँ के गर्भ में रचे जा रहे थे मैंने तुम्हें देखा, मैं तब से तुम्हें जानता हूँ।
I knew you then. And then there's a word of God in Isaiah 49 and verse 16.
और फिर परमेश्वर का वचन है यशायाह उनचास वचन सोलह में,
See, I have engraved you in the palm of my hand.
तुम्हारा चित्र अपने हथेली पर बनाया है।
And finally, in the Gospels,
और फिर अंत में देखिए सुसमाचार में,
we come to the book of Luke, chapter 15.
हम लूका रचित सुसमाचार में आते हैं अध्याय पंद्रह में।
You must definitely read this chapter.
निश्चय आपको इन वचनों को पढ़ना चाहिए।
And here in this chapter, we see three things that were lost.
और यहाँ पर हम देखते हैं इस अध्याय में कि तीन चीजें जो खो गई थी।
The first is the lost sheep,
और पहला जो है वो तो खोई हुई भेड़ का उदाहरण है, और फिर खोए हुए भ-, सिक्के का दृष्टांत है,
then the lost coin, and finally the lost son.
और फिर आखिर में खोए हुए बेटे का सिद्धांत है।
The parable of the lost son is one of the most wonderful parables that have ever been told on the face of this earth.
खोए हुए पुत्र का जो दृष्टांत है तो इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी पर बताई हुई सबसे अच्छी कहानी है।
It is a real favorite of mine.
ये तो मेरी सच में बहुत ही पसंदीदा ऐसी कहानी है।
It has touched the hearts of many people.
इसने बहुत से लोगों के दिल को छू लिया है।
It speaks about the unconditional love of the Father
ये तो पिता के बिना शर्त के प्रेम के बारे में हमें बताता है
and the great rebellion of this son.
और उसके बेटे का ये बड़ा बलवा करना इसके बारे में बताता है।
The son who wronged his father,
ऐसा बेटा जिसने अपने पिता के साथ बुरा व्यवहार किया, अपनी सारी विरासत ले लिया उसने
took away his inheritance, went to a foreign land, and spent everything with riotous living,
और वो दूसरे देश में चला गया और फिर ऐशो आराम की जिंदगी में अपना सब कुछ उसने खर्च कर दिया
and who came back to the Father,
और फिर वो वापस पिता के पास आता है
and the Father accepted him.
और पिता उसे स्वीकार करता है।
That is the love of God for us.
हमारे लिए यही तो परमेश्वर का प्रेम है।
And then we read in the book of Hebrews
और फिर हम इब्रानियों की किताब में पढ़ते हैं
how God is a- taking the punishment of our sins upon himself.
कि कैसे परमेश्वर हमारा जो दंड है वो अपने ऊपर लेता है।
So you see, throughout the Bible, God talks about his love for us.
यहाँ पर आप देखते हैं कि पूरी बाइबल में परमेश्वर जो उसका प्रेम हमारे लिए उसके बारे में बताता है।
Yes, next we will look at God's universality.
और अगली बात हम यहाँ पर परमेश्वर के पूरे संसार के सार्वभौमिक होने के बारे में देखेंगे।
He loved the whole world.
वो पूरे संसार से प्रेम करता है।
He loved every child of every nation.
वो हर एक देश के हर एक संतान से प्रेम करता है।
There was no color, no race, no creed, which or no socio-economic difference which can stand between you and God.
देखिए, कोई भी रंग हो या फिर कोई भी आपके देश की अर्थव्यवस्था हो या आप किसी भी जाति या पंथ या किसी भी आस्था के लोग हो, कोई भी बात आपके और परमेश्वर के बीच में खड़ी नहीं रह सकती।
We are all equal before God.
हम सब परमेश्वर के सामने एक समान हैं
And God is for the entire world.
और परमेश्वर पूरे संसार के लिए है।
Jesus is for the entire world.
यीशु पूरे संसार के लिए है
And everyone has to come to him in order to reach God.
और परमेश्वर तक पहुँचने के लिए हर एक को उसी के द्वारा आना है।
Next, we look at God's gift.
और अगली बात हम परमेश्वर के वरदान के बारे में देखेंगे।
God so loved the world
परमेश्वर ने जगत से इतना प्रेम रखा
that he gave his only Son.
कि उसने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, और यही तो वरदान है।
That is the gift. On Christmas Day,
और क्रिसमस के समय
Jesus was presented to us as a wonderful gift, wrapped in swaddling clothes,
यीशु हमें दिया गया एक बहुत ही अद्भुत वरदान के रूप में। वो तो एक ऐसे पुराने कपड़ों में लपटा गया था,
just as we would wrap a present,
जैसे अभी इस समय में हम भेंट को रोप-, लपटते हैं,
placed in a manger.
और उसे चरनी में रखा गया।
You know, John, the disciple of Jesus,
आप जानते हैं यूहन्ना जो कि यीशु का चेला था, उसके सुसमाचार में
in his gospel, he makes every effort to prove to the people of his time
वो अपने समय के लोगों के सामने साबित करने के लिए हर एक कोशिश करता है
that Jesus indeed is the Son of God.
कि यीशु सच में परमेश्वर का पुत्र है।
And he has recorded the conversation between the Samaritan woman and Jesus
और उसने वहाँ पर सामरी स्त्री और यीशु के बीच में जो बातचीत हुई थी उसको उसने लिखा है
in order to show us that God is a gift to the Samaritans as well as to the Jews.
कि वो हमें ये दिखा सके कि परमेश्वर जो है ये तो सामरियों के लिए और यहूदियों के लिए भी वरदान है।
He tells the Samaritan woman
वो सामरी स्त्री से कहता है
that he was a gift of God
कि वो तो परमेश्वर का वरदान है
that was given to mankind.
जो कि मनुष्य जाति के लिए दिया गया है।
He is a heaven-sent gift,
वो तो स्वर्ग से भेजा गया वरदान है
willingly given at a great cost
और वो तो बड़ी कीमत के द्वारा वहाँ पर अपनी इच्छा से दिया गया है,
because we were in a desperate need.
क्योंकि हम तो बहुत ही जरूरत में थे।
The Father's gift is both personal and universal.
परमेश्वर की जो भेंट है ये तो व्यक्तिगत भी है और पूरे संसार के लिए भी है।
It is for us as individuals.
ये तो व्यक्तिगत रूप में हमारे लिए है
It is for us so that our heart can melt into his own being.
ये तो हमारे लिए कि हमारा जो दिल है वो तो उसके अस्तित्व के लिए मानो सच में पिघल जाए।
It is for us as a world, as an entire human race.
और ये तो हमारे लिए है, हम जो कि पूरी मनुष्य जाति है हमारे लिए है।
This gift is for us.
ये वरदान हमारे लिए है।
And then we look at God's invitation.
और फिर हम परमेश्वर के न्योता को देखते हैं।
This God's invitation is to everyone who will respond.
और परमेश्वर का ये न्योता है उन सभी के लिए है जो प्रत्युत्तर देते हैं।
In fact, the Bible says in John chapter 1,
और सच में बाइबल कहती है यूहन्ना अध्याय एक में
he says to whoever who believes,
ये कहते हैं कि जो भी विश्वास करता है
he gives them the power to become children of God.
वो उन्हें परमेश्वर की संतान होने की सामर्थ्य देता है।
It is a power to be a God's child.
परमेश्वर की संतान होना तो एक सामर्थ्य की बात है।
And God is giving this invitation to each and every person.
परमेश्वर हम में से हर एक व्यक्ति को यह न्योता देता है।
I want to reach out to those who have never heard about Jesus before.
आज मैं उन लोगों तक पहुंचना चाहती हूं जिन्होंने पहले यीशु के बारे में कभी नहीं सुना है,
And I want to place this invitation before you.
और मैं ये न्योता आपके सामने रखना चाहती हूं।
Would you not accept this invitation
क्या आप इस न्योता को स्वीकार करेंगे
on behalf of the King of Kings?
उस राजाओं के राजा की ओर से?
Would you not accept this invitation and come to Jesus?
कि क्या आप इस न्योता को स्वीकार करके यीशु के पास नहीं आना चाहेंगे?
And then we look at God's provision or God's salvation.
और फिर उसके बाद में हम परमेश्वर के प्रयोजन, उसके उद्धार को देखेंगे।
What happens when we receive Jesus as our Lord?
और जब हम यीशु को अपने प्रभु के रूप में स्वीकार करते हैं तो क्या होता है?
He becomes our personal Savior.
वो हमारा व्यक्तिगत उद्धार करता होता है।
He gives us forgiveness for our sin.
वो हमें, वो हमारे पापों की क्षमा हमें देता है।
When we accept Him, we are no longer condemned by our own acts of what we did not want to do.
जब हम उसे स्वीकार करते हैं तो जो हम नहीं करना चाहते उन कामों के कारण हम दोषी नहीं होते।
Let's look at Romans chapter 8 and verse 1.
आइए रोमियो अध्याय आठ वचन एक को हम देखते हैं। अतः अब जो मसीह यीशु में हैं उन पर दंड की आज्ञा नहीं, क्योंकि वे शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं।
Yes, we are free from the condemnation of our sin,
हाँ, हम अपने पाप के दोष भावना से दंड आज्ञा से आजाद हैं,
and the guilt is removed from us.
और जो दोष भावना हमसे दूर कर दी गई है।
The divine gift prevents the believer from having to face eternal death.
और अलौकिक जो वरदान है वो तो विश्वासियों को बचाता है अनंत काल की मृत्यु का सामना करने से।
And instead of a permanent separation from God, we are permanently united with Him.
और अभी इसके बजाय कि हम परमेश्वर के साथ पूरी तरह से दूर हो जाएं, हम हमेशा के लिए उसके साथ जोड़ दिए गए हैं।
Jesus gives us true peace,
परमेश्वर यीशु जो हमें सच्ची शांति देता है,
a lasting contentment.
और वो तो निश्चय हमेशा बने रहने वाली तसल्ली या संतुष्टि देता है।
A person who does not know Jesus cannot experience this.
ऐसा व्यक्ति जो यीशु को नहीं जानता है वो इसका अनुभव नहीं कर सकता है।
So what Jesus brings us lasts forever,
और यीशु जो कुछ भी हमारे लिए लेकर आता है वो हमेशा के लिए रहता है,
from the day of our salvation and right on into eternal life.
हमारे उद्धार के समय से लेकर और यहां तक कि पूरे अनंत जीवन तक।
John chapter 14 and verse 16 says that Christ's Spirit dwells within us and it never leaves us.
यूहन्ना अध्याय चौदह वचन सोलह कहता है कि मसीह का आत्मा हम में वास करता है और वह हमें छोड़कर कभी नहीं जाता।
He gives us eternal life,
वो हमें अनंत जीवन देता है,
a life in constant communion with Him,
ऐसा जीवन जो उसके साथ में हमेशा संगति में होता है, अभी और स्वर्ग में भी।
both now and in heaven. Finally, we come to God's warning.
और फिर अंत में हम परमेश्वर की चेतावनी के बारे में देखते हैं।
We will look at Romans chapter 5 and verse 1.
हम रोमियो अध्याय पांच वचन एक यहां पर देखते हैं, अतः जब हम विश्वास से धर्मी ठहरे तो अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखें।
So Paul explains
तो पौलुस यहां पर बताता है,
that it is to be justified means
यहां पर धर्मी ठहराए जाने का मतलब है अब दोषी नहीं होना।
no longer guilty. We must accept the sacrifice Christ made in our place.
हमें ये स्वीकार करना है, उस बलिदान को स्वीकार करना है जो मसीह ने हमारे बदले में किया,
Justification makes us right with God
और जो धर्मी ठहराया जाना है वो हमें परमेश्वर के साथ सही बनाता है
and gives us the place to accept all that He has to offer us.
और हमें वो जगह देता है कि वो सब कुछ हम प्राप्त करें जो वो हमें देना चाहता है।
But if we do not accept God's gift for us,
लेकिन यदि हम हमारे लिए परमेश्वर का जो वरदान है उसे स्वीकार नहीं करते हैं
He says that we will face eternal death,
तो वो कहता है कि हम अनंत काल की मृत्यु का सामना करेंगे, अनंत काल के दर्द का, अनंत काल के दुख का।
eternal pain, eternal sorrow. What a sad thing that would be.
ये सच में कितने दुख की बात होगी।
There are certain things that happen in a way that we cannot question.
देखिए, ऐसी बहुत सी बातें होती इस तरह से होती है कि उस पर हम सवाल नहीं पूछ सकते हैं।
Newton talked about gravity.
न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के बारे में बताया,
Now, if you take an apple and throw it down, it will hit the ground.
अगर आप एक सेब को ले और उसे छोड़ दे तो नीचे जमीन पर गिरेगा।
We cannot question that.
हम इस पर सवाल नहीं उठा सकते।
So also, if we accept Jesus, we have eternal life.
और इसी तरह से अगर हम यीशु को स्वीकार करते हैं तो हमारे पास में अनंत जीवन है।
If we reject him, we have eternal damnation.
अगर हम उसका इनकार करें तो हम अनंत काल के दंड को भोगेंगे।
So we are, that is why we are filled with something within us
और इसीलिए और इसीलिए हम तो अपने अंदर में किसी ऐसी चीज से भरे हैं
that wants us to share about this news with everybody,
जो ये चाहता है कि ये खबर हम हर एक को बताते जाएं,
bringing everyone into a life which is saved.
हर एक को ऐसे जीवन में लेकर आएं जो कि उद्धार का जीवन है।
Now, in conclusion,
अब यहाँ पर सारांश में
we will just go over what we have learned.
हमने जो कुछ भी सीखा है उसे हम यहाँ पर देखेंगे।
I would request you to keep your Bibles with you
मैं आपसे विनती करती हूँ कि आप अपने साथ अपनी बाइबल रखिए
and to refer the verses as we go back and forth.
और जैसे हम इन वचनों को देखते हैं, निश्चय आप इन वचनों को भी देखिए।
This is a wonderful way of learning the Bible,
Bible सीखने का ये बहुत ही अद्भुत तरीका है,
of understanding God's Word
परमेश्वर के वचन को समझने का तरीका, कि हम उसे गहराई से समझ सकें।
in a deeper way. So we have read about, we have learnt about God's love,
तो हमने परमेश्वर के प्रेम के बारे में सीखा है, परमेश्वर के पूरे संसार में राज करने के बारे में, परमेश्वर के वरदान के बारे में और उसके न्योता के बारे में, उसका प्रयोजन
God's universality, God's gift, His invitation, His provision, and finally God's judgment.
और फिर अंत में उसके न्याय के बारे में।
My dear brothers and sisters, at the end of this message,
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इस संदेश के अंत में
I want to address those of you who have never allowed Jesus to come into your heart.
मैं चाहती हूं कि आप लोग जिन्होंने कभी यीशु को अपने दिल में आने नहीं दिया है,
I want to pray with you.
मैं आपके साथ उद्धार की प्रार्थना करना चाहती हूं।
If God has touched you today,
प्रभु ने अगर आपको आज छू लिया है,
would you please repeat this prayer with me?
क्या आप ये प्रार्थना मेरे बाद दोहराएंगे?
Shall we pray?
आइए हम प्रार्थना करते हैं।
Father God, we want to come into your presence.
पिता परमेश्वर, हम तेरी उपस्थिति में आना चाहते हैं।
You know each one of us as we are.
प्रभु, हम जैसे हैं वैसे आप हमें अच्छे से जानते हैं।
We acknowledge that you are Lord and God.
हम मानते हैं कि आप प्रभु और परमेश्वर हैं।
We acknowledge that you have risen from the dead.
हम ये मानते हैं कि आप मुर्दों में से जी उठे हैं।
We acknowledge that you have died for our sins.
हम मानते हैं कि आप हमारे पापों के लिए मारे गए हैं
And today we accept the precious blood that you have shed for us
और आज उस बहुमूल्य लहू को हम स्वीकार करते हैं जो आपने हमारे लिए बहाया है,
to wash us of all of our sin.
कि हमारे सारे पापों को धो दें।
And we plead, O Father, that you will accept us to be your children
और हम विनती करते हैं पिता कि आप हमें अपनी संतान बनाएं
and you would give us our life with you,
और आपके साथ हमें एक नया जीवन दें,
that we would always be with you.
कि हम हमेशा आपके साथ हो।
In Jesus' name we pray.
यीशु के नाम में प्रार्थना करते हैं, आमीन।
Amen. Father God, we just want to thank you so much
पिता परमेश्वर, हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं
that you have given us your precious Son.
कि आपने हमें अपना बहुमूल्य पुत्र दिया है।
Even though it was so hard for you,
हालांकि ये आपके लिए बहुत ही मुश्किल था,
you have sent him down to this earth
आपने उसे यहां पर इस पृथ्वी पर भेजा
to suffer and to die for us
कि हमारे लिए दुख उठाए और हमारे लिए मारा जाए,
so that we could be saved.
ताकि हम उद्धार पा सकें।
We want to thank you for your precious blood
आपके बहुमूल्य लहू के लिए आपका धन्यवाद करते हैं, जो हमारे सारे पापों को शुद्ध करता है और हमें नया जीवन देता है।
that washes all of our sin and gives us a new life. We want to thank you for your precious Holy Spirit that indwells within us once we come to you.
आपके बहुमूल्य पवित्र आत्मा के लिए धन्यवाद करते हैं, जो हमारे अंदर वास करता है। एक बार आपके पास में आने के कारण
We commit ourselves into your hands.
हम अपने आप को आपके हाथ में सौंप देते हैं।
We pray that you would protect us and keep us.
हम प्रार्थना हम प्रार्थना करते हैं कि आप हमारी रक्षा करेंगे, हमें बचाएंगे।
In Jesus' name we pray.
यीशु के नाम में प्रार्थना करते हैं,
Amen.
Thank you, dear listeners, for your patient hearing.
और सभी दर्शकों, आपने इस प्रोग्राम को देखा, बड़े गौर से सुना, इसलिए आपका धन्यवाद।
We want to think about those people who are not well, who are sick.
हम उन लोगों के बारे में भी सोचते हैं जो लोग अच्छे नहीं हैं, तंदुरुस्त नहीं हैं, बीमार हैं।
Many people have called and told me about their illnesses.
बहुत से लोगों ने मुझे फोन करके अपनी बीमारी के बारे में बताया
Some people have spoken to me about their relatives or their kith and kin who do not know the Lord
और कुछ लोगों ने तो अपने रिश्तेदारों के बारे में, प्रियजनों के बारे में बताया जो प्रभु को नहीं जानते हैं
and who are struggling because of that.
और वो उसके कारण बड़ी मुश्किल में पड़े हुए हैं।
We bring all of those people before the Lord and ask Him to heal them.
हम सभी लोगों को परमेश्वर के सामने अपनी प्रार्थना में उठाते हैं और उन्हें चंगाई के लिए और प्रभु से चंगाई मांगते हैं।
I would encourage you to continue to worship the Lord,
और मैं आपको प्रोत्साहित करती हूँ कि आप हमेशा परमेश्वर की आराधना करते रहें, उसके वचनों को पढ़ते रहें
to read His Word, and to live according to His Word,
और उसके वचन के अनुसार जीते रहें,
no matter what the circumstances.
चाहे परिस्थिति कुछ भी क्यों ना हो।
As we saw in the very beginning of this message,
और जैसे संदेश के बिल्कुल शुरुआत में हमने देखा है, परमेश्वर आपको कभी नहीं छोड़ेगा, वो आपको कभी नहीं त्यागेगा।
God will never leave you. He will never forsake you. Amen.
आमीन।
भाइयों और बहनों नमस्ते। आज हमारे कार्यक्रम के आरंभ में हम प्रभु यीशु मसीह की आराधना करेंगे। आइए हम सब मिलके ये गाना गाते हैं, यीशु मसीह तेरे जैसे है कोई नहीं। ये सच्ची बात है कि हमारे यीशु मसीह के जैसे और कोई नहीं है। तो आइए हम परमेश्वर की आराधना करते हैं। यीशु मसीह तेरे जैसे है कोई नहीं। यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों पे झुके आसमान और महिमा गाए जमीन। यीशु मसीह तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों पे झुके आसमान और महिमा गाए जमीन। हम गाए होसन्ना, राजाओं का है राजा।
तेरी महिमा होए सदा, तू है प्रभु हमारा पिता। हम गाए होसन्ना, राजाओं का है राजा, तेरी महिमा होए सदा, तू है प्रभु हमारा पिता।